एक्ट्रेस तुनीशा शर्मा केस में सांधी कालाकार शीजान मुहमत को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है उनके खिलाफ आत्महत्या के लिए उकसाने का केस दर्ज किया क्या है तुनीशा का रविवार तड़के मुंबई के जेज़ अस्पताल में पोस्ट माटम हुआ शुरुवाति रिपोर्ट में मौत की वज़ह दम घुटना बताया जा रहा है तुनीशा ने शर्यवार को शूटिंग के सेट पर ही पांसी लगा कर खुट की जान ले ली थी मौके से कोई सूसाइड नोट नहीं परामत हुआ था पुलिस एपायार के मुताबिक शीजान ने 15 दिन पहले तुनीशा से ब्रेक अप कर लिया था इसी वज़ह से तुनीशा तनाव में थी शीजान को आज यनी रविवाल को कोट में पेश कर दिया क्या है तुनीशा की माँ ने शीजान पर गंभीर आरोप लगाए हैं उन्होंने कहा है कि तुनीशा ने शीजान से परिशान होकर आदमहत्या की है पुलिस ने फैमिली की शकायत पर केस दर्ज कया है पुलिस हत्या और सूसाइट दोनों एंगल से मामले की चांच कर रही है बता दे 20 साल के तुनीशा एक म्यूजिक वीडियो शूट करने वाली थी शनिवार को जब सेट पर लोगों ने उन्हें फांसी पर जूलते देखा तो उतार कर अस्पताल ले गए लेकिन रास्ते में ही उनकी मौत हो गई थी हाथ महत्या से पांच घंटे पहले ही उन्होंने इंस्टेग्राम पर अपनी कुछ फोटो और नोट शेयर किये तुनीशा ने लिखा था जो अपने जुनून से आके पढ़ते हैं वो रुकते नहीं है तुनीशा कट्रीना कैफ की फिल्म फितूर में उनके बच्पन का रोल कर चुकी है इसके अलावा अली बाबा दास्ताने काबुल में शहजादी मर्यम की भूमिका कर रही थी वे बार बार देखो कहानी 2, दबंग 3 जैसी फिल्मों में भी बतोर बाल कलाकार काम कर चुकी है 20 साल के तुनीशा ने अपने करियर के शुर्वात टीवी शो भारत का वीर पुत्र महाराणा प्रताप्त से की थी विचक्रवर्तिन अशोका सम्राड, गबर पूछ वाला, शेर पंजाब, महाराणा रंजीत सिंग, इंटरनेट वाला लव और इश्क सुभान अल्ला जैसे सीरियल्स में नजर आई थी फिलाल तुनीशा की मौत के मामले में पुलिसस के दूसरे साथी कलाकारों से भी पूछता अच करेगी वीडियो को लाइक और शेर करें रदुभाशी से जुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन दबाना न भूलें